देशक्यू रास्थानी दिली के गाजीपूर मंडी में 14 जनवरी को आईडी बम मिलने के बाद से सुरक्षा के मद्दे नजर मंडी को बंद कर दिया गया था अलकि ये 3-4 दिन बाद बाजार को बंद रखने के बाद अब आम लोगों के लिए खोल दिया गया है बता दें कि यहां भारी संखे में लोग खरिदारी करने आते थे लेकिन बम मिलने के बाद मार्केट में भीड बहुत कम हो गई है व्यापारियों को काफिर नुकसान का सामना करना पड़ा है थोग व्यापारियों से छोटे विक्रेता वो रुख्षा पर सबजी ढुलाई करने वालों की कमाई पर खासा असर पड़ा है अब ही तो व्यापारी कम हो गई डर के मारे कुछ बेपारी कम हो गई और देजे दीरे फिर आएंगे तुम लोग कैसा असर पड़ा आपके व्यापार पर कहें तो व्यापार पर असर तुपारी है तर के मारे बहुत आदमी नहीं आ रहे हैं अभी मतादे कि गाजीपूर बंकान के बाद से ही सुरोक्षा एजंसिया चौकान नहों गई है वहीं गाजीपूर के आरूपियों के पहचान कर उनकी गरफतारी की भी चेतामनी दी गई है बं मिलने के बाद उसको डिफ्यूज किया गया जिसके बाद सुरक्षा के मद्देनेजर फूल मंडी को बंद कर दिया गया था आज पांचवा दिन है पांचवे दिन आज फूल मंडी को लोगों के लिए आम लोगों के लिए खोल दिया गया इक्का दुक्का लोगों के अलावा आपको कोई लोग यहां पर नहीं दिखेंगे हाला कि आज यह पहला दिन है जब मंडी को खोला गया वो बं मिलने के बाद इसके बाद जो हो सकता है धीरे धीरे लोगों की आवा जावी यहां पर बड़े और लोगबाग अपना व्यापार करने यहां है हाला कि सुरक्षा के मद्देनेजर अभी भी फूल मंडी पर पुलिस फोर्स तैनात की गई है ताकि किसी भी अपने घटना से वो सामना कर सके और लोगों के लिए जो है यहां पर एक सुरक्षा का माहौल पैदा कर सके वहीं मैं बता दू अभी इसके बाद ही जो है एक टेलिग्राम चैट मैसिज वाइरल हुआ है बताया गया कि उसमें जो है मुजाहिदीन गजवत हुल हिंद ने इस पूरे बम कांट की जिम्मेदारी लेते वे एक ठेट दी थी दिल्ली पुलिस को यानिके दिल्ली की सुरक्षा एजन्से को खुली चेतावनी दी थी कि यह बम जो है एक किसी तक्निकी कारान के तहत नहीं फट पाया लेकिन आगे ऐसा नहीं होगा जिसके बाद सुरक्षा एजन्सिया चोकन नहीं हो गया दिल्ली सी नवदु टाइम्स के लिए सच बिर्लान की रिपोर्ट